हालो एवरिवन वेलकम टू चेतनास लाइफस्टाल फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी को पता है कि गर्मिया आने वाली है और अल्मोस्ट आ ही चुकी है सर्दी के दिन जा रहे हैं और गर्मिया आ रही है तो गर्मियों में आप सभी लोग कई न कई संस्क्रीन को ढूंड रहे होंगे कि कौन सी संस्क्रीन हम खरीदें और कौन सी ना खरीदें तो ऐसे में दोस्तों मैं आप सभी की साथ में आज एक संस्क्रीन का रिव्यू लेकर के आई हूँ और आपने टाइटल में पढ़ी ही लिया होगा जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रही हूँ VLCC Natural Sciences की Hydrophobic Sunscreen Lotion जो की SPF 50 के साथ में आती है PA++++ के अंदर आता है और With Raspberry Seeds Oil के साथ में ये प्रोड़क्ट आपको मिलता है और ये जो प्रोड़क्ट है ये वाटर रेजिस्टेंट है लॉंग डूरेशन है और प्रोटेक्शन करता है आपकी काफी लंबे समय तक आपकी स्किन ये यूवी ए और यूवी बी रेज से प्रोटेक्ट करता है ये वाला प्रोड़क्ट और ये जो प्रोड़क्ट है ये पैराविन फ्री आता है और इस तरह की पैकेजिंग में आता है और ये एक ट्यूब फॉम में आता है और मैंने काफी सारे काफी सारे ब्रांड्स की सं करती हूं और यह जो संस्क्रीन है दोस्तों यह रस्पेबरी सीड्स ओयल इन इस ऑन अफ दोस लग्जिरियस नेचुरल इंग्रिडियंट विच नॉट ओईली अज रिच मोश्राइजिंग प्रोपर्टीज बट अल्सो है इस हाई सन प्रोटेक्शन फेक्टर और फॉर अधर प्यूटी बेनिफिट्स ओफ रस्पेबरी सीड्स ओयल विद अधर नेचुरल इंग्रीडियंट्स और यह जो संस्क्रीन है दोस्तों यह पूरी तरह से पैराबिन फ्री है और सुटेबल फॉर और इसकिन टाइप सी प्रोड़क्ट आता है और आप जब भी इसे स्विमिं कर सकते हैं तो जरूरी नहीं है कि बाहर जाएं तभी हम संस्क्रीन को एपलाई करें आपको घर पर भी संस्क्रीन को एपलाई करना है और जब भी आप बाहर जाते हैं तो बाहर जाने से 15 से 20 मिनट पहले आपको संस्क्रीन को एपलाई करना है देना आप आपका कोई भी मेक Pvt. या कोई भी मेकप आप अप्लाइ कर सकते हैं और इसको आप को जब response करना है तो आपको फोर्स मेंड करना है तो काफी अच्छा टैमिंग आपको मिल जाता है कि फोर अवस के बाद आप इसको रिय एपिल करें और दोस्तों इसकी जो क्वांटिटी है वो है 100 ग्राम एंड इसका जो शेल्फ लाइफ है वो है 3 यर्स एंड थी 75 रूपीज में ये आपको प्रोडक्ट मिलता है और ये जो प्रोडक्ट है वो आप सभी को मैं बताना चाहूंगे कि जिनकी बहुत ज्यादा ड्राय स्कि है और काफी ज्यादा अच्छे तरीके से ये आपकी स्किन को प्रोडेक्ट करता है और इसका जो टेक्श्चर है क्रीम का वो मैं आपको बता देती हूं ये इस तरह से आता है और सौरी काफी ज्यादा ही प्रोडक्ट बाहर आ गया है और ये जो प्रोडक्ट है वो इस तरह यह हलका सा white cast छोड़ता है जब भी यह पूरा absorb हो जाएगा तो उसके बाद में मैं आपको बताना चाहूंगे कि यह थोड़ा सा white cast छोड़ेगा product लेकिन after some time यह oxidized हो जाएगा तो वो उतना ज़्यादा white cast आपको नजर नहीं आएगा और यह मैंने apply कर लिया है और आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा white cast इसने छोड़ा है लेकिन यह matte formula के साथ में आता है तो उतना ज़्यादा आपको बेकार सा नहीं लगएगा face पर और जिनकी dry skin है especially dry skin वालों के लिए जो sunscreen है मैं suggest करूँगी और dry skin वाले इसे जरूर से purchase कर सकते हैं और जिनकी oily skin है वो तो इसे बिल्कुल भी purchase ना करें क्योंकि oily skin वालों के लिए बिल्कुल भी यह product नहीं बना है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा oily हो जाता है लगाने के बाद में non greasy formula इसका बिल्कुल भी नहीं है हाँ यह जब लगात हैं तो मैट लुक आपकी skin को देता है लेकिन यह मुझे ऐसा लगता है कि यह dry skin वालों के लिए और normal skin वालों के लिए यह product बैटर रहेगा oily skin वाले से बिल्कुल भी ना खरीदें तो दोस्तों आज का review आपको कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट करके बताईए अगर आपको अ